Hi friends, welcome to my channel super trader Lakshya और एक और एक्साइटिंग वीडियो लेकर आज मैं आया हूँ। बात करूंगा मार्केट कैसा रहा आज और कल की क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है। आज का जो अपसाइड था वो क्या एक जेन्युइन रिवर्सल है, क्या मार्केट अब यहाँ से 11,700 800 जाने वाला है, तो उन सब की बातें करेंगे, पॉसिबिलिटीज़ की बातें करेंगे। लेकिन तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। चैनल का नाम है Super Trader Lakshya। अपना प्यार बनाए रखिए, सपोर्ट बनाए रखिए। बहुत सारे वीडियोज़ है जो आपको मदद कर सकते हैं, तो उनको देखिए और डेफिनेटली आपको इंप्रूवमेंट दिखेगा अपनी ट्रेडिंग में। आइए हम बात कर लेते हैं अब मार्केट के बारे में, आज कैसा मार्केट रहा। तो आज मैं इस टर्मिनल का यूज़ करने वाला हूँ। ये अभी मैंने रिसेंटली डीमैट खुलवाया है 5paisa में। मैंने इसमें ये प्लैटिनम प्लान लिया है क्योंकि इसमें थोड़ा brokerage मुझे सस्ता लगा, टेन रुपीज़ पर ऑर्डर है, क्योंकि जैसे मेरी ट्रेडिंग जो होती है थोड़ी ज़्यादा होती है तो मैं उस हिसाब से प्लान करके लिया हूँ। तो देखते हैं कैसा है। ओवरऑल मुझे बहुत अच्छा टर्मिनल लगा, मैं आपको भी दिखाऊंगा कैसा है। आज का वीडियो इसी पे अपन करके देखते हैं और देखते हैं कैसे आपको अच्छा लगता है, नहीं अच्छा लगता। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे सबसे पहले तो ये ओवरऑल इसका होम पेज है। यहाँ पे अगर आप ट्रेड करेंगे, मार्केट डेप्थ देखना है, जो भी देखना है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, सब कुछ यहाँ पे दिख जाएगा, चार्ट्स आपको दिख जाएगा। तो हम सबसे पहले आज मार्केट का यहाँ पे एनालिसिस चालू करते हैं कि ओवरऑल आज मार्केट कैसा रहा। तो अगर आप जाएंगे सबसे पहले मार्केट एनालिटिक्स में और यहाँ पे हम इंडेक्स पे जाएंगे तो हम पूरा इंडेक्स आज देखेंगे। तो सबसे पहले आज का मार्केट कैसा था ओवरऑल आप देखेंगे काफ़ी स्ट्रॉन्ग था nifty. यहाँ पे ऑलमोस्ट 138 पॉइंट्स ऊपर बंद हुआ है। एक टाइम पे ऑलमोस्ट 160 170 पॉइंट पे गया था। 11,400 का लेवल भी इसने आज टच करके ब्रेक भी किया है। तो ओवरऑल क्या दिखता है? ओवरऑल लग रहा है कि हो सकता है 11,200 पे बेस है, क्योंकि जो फॉल आ रहा है बहुत कन्विंसिंग फॉल नहीं आ रहा है और जो बाइंग आ रही है हर डिप के बाद बहुत स्ट्रांग आ रही है। तो ये दिखाता है कि ओवरऑल बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है डाउन साइड में। लेकिन हाँ, अप साइड में भी 11,380 400 पे काफ़ी बार हम रुक चुके हैं। आज की क्लोजिंग भी 11,385 पे है। तो अभी हमको देखना पड़ेगा यहाँ से क्या मार्केट रिएक्ट करता है। यूएस मार्केट पे ही सब कुछ डिपेंडेंट है। अब हम यहाँ पे देखेंगे आप तो सेंसेक्स हो गया या आपका nifty हो गया, तो बहुत ज़्यादा अपसाइड आप देखेंगे यहाँ पे बैंक में आया है आज। आज बैंक ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। तो अगर हम banknifty देखेंगे तो ऑलमोस्ट 469 पॉइंट्स दिखा रहा है यहाँ पे। और अगर banknifty में आप जो कंपोनेंट्स देखेंगे तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो गेनर था वो HDFC bank, ICICI bank, ये सबसे बड़े मेजर ड्राइवर थे। और उसके अलावा IDFC first bank काफ़ी बड़ी रैली दी, लेकिन इसका वेटेज बहुत कम है। और kotak mahindra bank जो था जिसने आज एक जेन्युइन अपसाइड दिखाया है, तो हो सकता है इस बैंक के थ्रू हम एक सपोर्ट फाइंड करने की कोशिश करें। ओवरऑल ICICI bank अभी भी बहुत स्ट्रांग नहीं है, क्योंकि ICICI bank अपने हाई लेवल से काफ़ी नीचे है, लेकिन इसमें वो स्ट्रेंथ नहीं दिख रही जो एक लीडरशिप वाली स्ट्रेंथ है। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम नाइन पे क्लोज हुए हैं और अगर 370 380 के लेवल जो पुराने हाई रहे हैं, यहाँ पे अच्छी खासी सेलिंग आती है, हर बार सेलिंग आती है। तो इस एरिया पे अब हम किस तरीके से बिहेव करते हैं, क्या हम ब्रेकआउट करेंगे? अगर ICICI bank 375 380 के ऊपर गया तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक अच्छा अपसाइड 420 430 तक का भी बन सकता है। लेकिन ICICI bank को यहाँ से ब्रेकआउट करना पड़ेगा अगर banknifty को ऊपर जाना है। तो ओवरऑल ICICI bank और kotak mahindra bank भी बहुत दिन से 1300 के आसपास टाइम स्पेंड कर रहा है। तो ये देखेंगे हम कि क्या यहाँ पे kotak mahindra bank में कुछ अपसाइड बन सकता है। तो 1369 इसका करंट लेवल है और 1370 के आसपास यहाँ पे लास्ट टाइम भी आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस आया था। आप देख सकते हैं यहाँ पे 1378 के आसपास। अगर हम 1365 से 70 के एरिया में ब्रेक आउट कर जाएं तो एक अच्छा अपसाइड 1420 तक का आ सकता है। तो इसको भी वॉच करके रखिए, इसमें अपसाइड काफ़ी बाकी है। और ओवरऑल वीक स्टॉक में अगर मैं बोलूँ तो banknifty में वीक है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक में अभी भी हम बुलिश नहीं होंगे क्योंकि इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। इन्होंने फंड रेजिंग तो की है लेकिन चैलेंजेस अभी भी हैं, रिजल्ट भी इसका बहुत अच्छा नहीं था। और इसमें आप 455, 460 के ऊपर ही बुलिश होइएगा। अभी राइट now ये अच्छा एरिया नहीं है जहाँ पे आप इसको लॉन्ग कर सकते हैं। तो ये कुछ stocks हैं जिनके बारे में बात करूंगा। ओवरऑल अगर आप banknifty में देखें तो हम 22,170 पे क्लोज हुए हैं और यहाँ से ऑलमोस्ट थाउजेंड पॉइंट का अपसाइड और बचे बचा हुआ है जहाँ पे हम जाके कह सकते हैं कि हम पुराने हाई पे आए हैं जो अभी रिसेंटली हमने बनाया था। तो banknifty में अपसाइड ज़्यादा है, nifty ऑलरेडी हाई के पास है, तो ये इस केस में banknifty को आउट परफॉर्म करना पड़ेगा डेफिनेटली, और nifty में थोड़ी सी इंडेक्स मैनेजमेंट हो सकता है जो आप देख सकते हैं। तो ये है ओवरऑल nifty और banknifty की बात। अब हम देख लेते हैं यहाँ पे कि और कौन से विक्स जो है वॉलेटिलिटी आपका आज गिरा है और विक्स गिरने के साथ मार्केट उठा है, तो ये दिखाता है काफ़ी पॉजिटिविटी है। nifty 500 1.2% है, nifty आईटी आज फ्लैट था, मिड कैप आज अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जो छोटे मोटे स्टॉक हैं वो काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे और कोई बड़ा नहीं है। ऑयल एंड गैस में आप देख सकते हैं फ्लैट है, जो रिलायंस है आपका, इतना ज़्यादा अपसाइड नहीं था। मेटल में आपकी अच्छी अपसाइड यहाँ पे दिख रही है और आपका कैपिटल गुड्स भी फ्लैट है, ऑलमोस्ट ज़्यादा अच्छा नहीं है। लेकिन बैंक आज सबसे बड़े ड्राइवर आप कहेंगे यहाँ पे बैंक्स ही थे। और आप देखेंगे हेल्थ केयर सेक्टर, एफएमसीजी कोई खास नहीं कर रहे हैं, बीएससी आईटी भी ऑलमोस्ट फ्लैट तो थोड़ा सा पॉजिटिव है। तो आप देखेंगे जो मेजर आज की रैली को उठाने वाले थे वो थे बैंक। तो बैंक पे नज़र रखिए और ये आपको बहुत हेल्प कर सकता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं एक और चीज़ बहुत अच्छी है, आ, आप देख सकते हैं 52 वीक हाई और लो। तो यहाँ पे भी कुछ stocks के बारे में बात करूंगा। तो SBI card अगर आप देखेंगे आईपीओ इसका आया था 780 के आसपास और उसके बाद ये काफ़ी नीचे आया क्योंकि उसके तुरंत बाद कोरोना आ गया, लेकिन इसने अच्छा ब्रेकआउट दिया है। और मैंने अभी कुछ दिन पहले भी बोला था कि एसबीआई से अच्छा है SBI Card पे बेट करिए क्योंकि उसकी प्रॉक्सी SBI Card बहुत अच्छी हो सकती है। मुझे तो लगता है कहीं ऐसा ना हो कि SBI Card का वैल्यूएशन एक समय बाद एसबीआई के बराबर पहुंच जाए। तो ये एक बहुत पॉजिटिव मोमेंटम चल रहा है, इसमें 820 पे है, कोई भी डिप यहाँ पे बाइंग के लिए यूज़ करिए। 800 के आसपास सपोर्ट है, ओवरऑल ये 850 860 तक भी जा सकता है।
780 का लेवल था जहाँ पे एक बार हमने एग्जिट के लिए बोला था, उसके बाद इसने अच्छा खासा डिप भी दिया था 720 तक, लेकिन फिर इसने दोबारा से रिवर्सल किया है। तो यहाँ पे पहली बार 780 पे निकलना डिसीजन सही था, लेकिन दोबारा अब 780 जब क्रॉस कर गया है तो दोबारा आप रे एंटर कर सकते हैं, क्योंकि इसको हम ब्रेकआउट कहते हैं। और अगर ब्रेकआउट होना चा-, होने जा रहा है यहाँ पे तो आराम से हम 850, 870 तक के लेवल्स भी देखेंगे यहाँ पे। तो SBI Card एक है। अब हम यहाँ पे टाटा कंज्यूमर की बात कर लेते हैं। तो कुछ stocks टॉप पे हैं जो टॉप फॉर्मेशन कर रहे हैं और, और बहुत अपसाइड नहीं दिख रहा है, उनमें से टाटा कंज्यूमर है। मोमेंटम बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, ओवरऑल फ्लैटिश हो रहा है यहाँ पे, तो हो सकता है एक डिप आ जाए, लेकिन ओवरऑल ये 52 वीक हाई के स्टॉक ये दिखाते हैं कि ये स्टॉक ओवरऑल स्टॉक है, स्ट्रॉन्ग है और इन stocks में आपको बाइंग करनी है। तो ये आ, मैंने यूज़ किया 5paisa, काफ़ी अच्छा है। इसमें डेरिवेटिव में देख सकते हैं आप, इंडाइसेस में देख सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो आपको हेल्प कर सकते हैं अपने ट्रेडिंग में। और जल्दी से मुझे देखना है कि कौन से स्टॉक स्ट्रॉन्ग है, कौन से वीक हैं। इंडेक्स के बारे में एक इमेज में देखना है कि क्या इंडेक्स की हालत है, वो सब हम यहाँ पे बहुत आसानी से देख सकते हैं। तो ये 5paisa काफ़ी अच्छा लगा मुझे। इसके बारे में कुछ और चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको इंटरेस्ट है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जिससे आप DEMAT ACCOUNT खुलवा सकते हैं इसमें। और जो भी बेनिफिट्स हैं, अगर प्लैटिनम आप ज़्यादा ट्रेड करते हैं तो टेन रुपीज़ पर ऑर्डर मेरे हिसाब से अच्छा है, क्योंकि और ब्रोकर जो है ट्वेंटी रुपीज़ ले रहे हैं। और मुझे पता है बहुत सारे लोग तो बहुत ज़्यादा brokerage पे करते हैं जो हर दिन ट्रेड करते हैं, ओवर ट्रेडिंग करते हैं। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको एग्जैक्टली कि इनका क्या हालचाल है। ओवरऑल प्लैटिनम प्लान जो मैंने लिया है उसमें टेन रुपीज़ पर ऑर्डर है, ये बहुत अच्छी चीज़ है। ओवरऑल मेंटेनेंस चार्जेस भी फ्री हैं, डेबिट चार्जेस भी फ्री हैं, तो काफ़ी चीज़ें इसमें अच्छी लगी इसलिए मैंने लिया है। और अगर आप एक्टिव ट्रेडर हैं तो इस ये बेटर प्लान है। ये थोड़ा सा आपको महंगा लग सकता है लेकिन ये बेस्ट प्लान है, आप ले सकते हैं इसको। लेकिन अगर आप बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम और बहुत ज़्यादा ट्रेड करने वाले हैं तो आपको ये भी सूट करेगा। तो ओवरऑल आप यहाँ पे प्लान चेक कर, कर सकते हैं। अगर DEMAT ACCOUNT खुलवाना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं, PAN card, address proof, bank proof, income proof में आप अपना बैंक स्टेटमेंट लगा सकते हैं, आईटीआर का कॉपी लगा सकते हैं और एक सिग्नेचर करके एक पेज में आप अटैच कर देंगे तो ऑनलाइन आपका अकाउंट खुल जाएगा। बहुत टफ प्रोसेस नहीं है। और इनका मोबाइल ऐप भी काफ़ी अच्छा है, वो भी मैं कभी किसी वीडियो में दोबारा दिखाऊंगा आपको, उस पर भी ट्रेड करके। तो ओवरऑल अभी मैं इसमें एनालिसिस और बाकी चीज़ें कर रहा हूँ और इसमें ट्रेड भी बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाला हूँ। तो आपको इनका देख सकते हैं कि इनके पास म्यूचुअल फंड भी है, इंश्योरेंस भी है, सब कुछ आप यहीं पे ले सकते हैं, लोन भी यहीं पे ले सकते हैं। इनका जो ऐप है ऑलमोस्ट इसके सेवन मिलियन, इनके पास सात लाख कस्टमर है, ऑलमोस्ट फोर मिलियन डाउनलोड्स हैं और काफ़ी अच्छी रेटिंग भी है, फोर स्टार। फोर स्टार ट्रेडिंग में जब आदमी सबको दोष देता रहता है, आ, मेरे इसने लॉस करा दिया, उसने लॉस करा दिया, उस चीज़ में अगर फोर स्टार है तो काफ़ी अच्छा है। तो ओवरऑल ये चीज़ें हैं इसमें। brokerage सस्ता है, अकाउंट ओपनिंग फ्री है, अभी आप स्टार्ट भी कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो अपना जाइए और अपना जो भी अगर आपको खोलना है, और अपने पुराने ब्रोकर से अगर आप परेशान हैं तो मेरे हिसाब से ये one of the top three broker companies में मैं इसको मानूंगा, क्योंकि इसका इंफ्रास्ट्रक्चर मुझे अच्छा लगा, जो इसका टर्मिनल मैंने आपको दिखाया वो काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए मैं इसको प्रेफर करूंगा। मैं तो अभी स्टार्ट कर रहा हूं, आप भी स्टार्ट कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप बार बार कमेंट में मत डालना कहाँ है लिंक, आप उस लिंक को क्लिक करिए, पूरा प्रोसेस ऑटोमेटिक है, एक दिन में आपका अकाउंट खुल जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम बात करेंगे अब nifty के बारे में। तो nifty का चार्ट अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो हम एक कंसोलिडेशन में थे बहुत दिनों से। आप लोअर रेंज देख सकते हैं इसकी टेन थाउजेंड 815 के आसपास थी और अपर रेंज आपकी थी 11,390 जो ऑलमोस्ट हमने आज हिट की है, एक बार और हिट कर चुके हैं 11,415, लेकिन उसके बाद सेलिंग आ गई थी। तो अब यहाँ पे क्या एक्शन होता है, ओवरऑल ये जो रेंज थी इसको ब्रेकआउट करने की कोशिश कर सकता है। ब्रेकडाउन की कोशिश विफल हो चुकी है, दोबारा हमने कोशिश की थी 11,140, वो भी फेल हो चुकी है। तो अब अगर डाउन साइड नहीं हो पा रहा है तो क्या अपसाइड के लिए ब्रेकआउट करेगा, तो आपको देखना पड़ेगा। अगर हम सस्टेन करते हैं 11,420 के ऊपर, 11,420 के ऊपर, तो अपसाइड में 11,650 700 तक के लेवल खुल जाएंगे। अब ये हो रहा है तो हो रहा है, डेफिनेटली आपको ये नहीं बोलना कि नहीं नहीं मैं तो शॉर्ट करूंगा, नहीं, आपको लॉन्ग भी करना है। क्यों? क्योंकि ब्रेकआउट बहुत तेज़ होते हैं, बहुत पावरफुल होते हैं। तो आज जिस तरह का मूव banknifty में आया है और nifty भी स्ट्रांग था सुबह से, उससे ये लगता है कि हो सकता है क्योंकि दोनों सपोर्ट कर रहे हैं तो ब्रेकआउट हो जाए। ओवरऑल अभी एजीआर इशू का जो हेडेक है वो बना हुआ है, वो मोस्ट प्रॉब्ली कल आने वाला है। तो अगर उसका डिसीजन कुछ नेगेटिव आ जाए तो बात अलग है, लेकिन ओवरऑल जो करंट स्ट्रक्चर दिखा रहा है वो तो यही दिखा रहा है कि मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट करने की फिराक में है। और लॉन्ग टर्म जो सपोर्ट की हम बात कर रहे थे वो सपोर्ट भी यहाँ से हैंडल कर रहा था। अगर आप ये सपोर्ट फॉलो कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि ये एक सपोर्ट था जिसको nifty फॉलो कर रहा था और अभी हमने रिसेंटली इसको बचाया है। तो बार बार ये सपोर्ट पे क्यों टिक रहा है? क्योंकि इसको ऊपर जाना है। तो डेफिनेटली जब तक ये लेवल नहीं टूटेगा आपका 11,220 240 के आसपास, तब तक मार्केट पॉजिटिव ही है। और इसीलिए मैंने आज कहा कि अब हम बाय द डिप रहेंगे, हमको निगेटिव नहीं रहना है। सीधी सी बात है, क्योंकि मार्केट अभी ऊपर जाना चाह रहा है, उसका रीज़न ग्लोबल है, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ अगर फॉरेन लिक्विडिटी आ रही है तो उसके कारण मार्केट नहीं गिरेगा, क्योंकि ऊपर जाने के लिए लिक्विडिटी है हमारे पास सफिशिएंट, और लोकल जो इन्वेस्टर्स हैं वो तो चेस कर ही रहे हैं। तो ये एक रीज़न हो सकता है। तो इस तरीके से आप nifty 50 के लिए अपना गेम प्लान बना सकते हैं। अगर हम 420, 430 के ऊपर सस्टेन करें तो आराम से 600, 650 तक का एक फास्ट मूव आ सकता है, क्योंकि यूएस मार्केट में भी जो हमने देखा था तो रिसेंटली जो मूव आया था लास्ट वाला वो बहुत फास्ट आया था। आप देख सकते हैं 26,400 से लगातार हम गए हैं 28,000 तक, तो ये 1600 पॉइंट की रैली जो थी बहुत फास्ट आई थी। तो इस तरह की रैली हमारे यहाँ भी आ सकती है। अब हम देख लेते हैं यहाँ पे banknifty के बारे में। तो banknifty में अगर आप देखेंगे एग्जैक्टली यहाँ पे सपोर्ट तो अच्छा खासा बन रहा है। अगर आप देखेंगे ये जो एरिया था हमने बात की थी, इस पे बार बार सपोर्ट ले रहा है, लगातार सपोर्ट ले रहा है, और यहाँ पे इतने दिनों से मार्केट इसको ब्रेक नहीं कर रहा है 21,000 को। इस बार हमने ऊपर से ही घूम गए, बार बार दो बार तीन बार हम आ चुके हैं इस सपोर्ट पे 21,000 के पास, इस बार हम ऊपर से ही घूम गए हैं। तो पॉसिबल है कि यहाँ से हो सकता है अपसाइड का ये ब्रेकआउट हो। तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं बहुत पॉसिबल है कि अगर ये लाइन ब्रेक हो जाए, ठीक है, अगर आप ये देखेंगे ये लाइन ब्रेक हो जाए एग्जैक्टली 22,280 के आसपास, तो हो सकता है एक बड़ा ब्रेकआउट यहाँ भी बन जाए। तो पॉसिबिलिटी से नकारा नहीं जा सकता। अगर ये ब्रेकआउट करता है तो आपको उसको ज्वाइन करना है, क्योंकि अगर ये ब्रेकआउट होता है तो हमारा अपसाइड काफ़ी बड़ा खुला हुआ है 23,100 तक का। तो यहाँ पे हो सकता है अगले दो दिन बहुत वॉलेटाइल हो, क्या पता एजीआर डिसीजन फेवर में आ जाए जो बैंकों को हेल्प करे। तो यहाँ पे हमको रेडी रहना है, और अगर ये आया तो काफ़ी बड़ा मूव आ सकता है। banknifty का इंपॉर्टेंट लेवल है आपका 22,280 के आसपास। अगर ये ब्रेकआउट करे तो पहला टारगेट आपका 22,400 450 500 का आएगा और मुझे नहीं लगता यहाँ पे रुकेगा, क्योंकि जिस तरीके से पुश है nifty में तो banknifty में भी काफ़ी बड़ा पुश आ सकता है और 23,000 तक के लेवल्स आ सकते हैं 3 से 4 दिनों में। तो ये पॉसिबिलिटी बनती है banknifty की। और डाउन साइड में जो अभी अपसाइड चल रहा है इसका सपोर्ट आपका है 21,900 के आसपास। तो 900 950 पे अपना स्टॉप लॉस रखिए किसी भी केस में अगर हम घूम जाएं, क्योंकि हम घूम चुके हैं कई बार यहाँ पे बड़े-बड़े राइज फेल हो चुके हैं। तो अगर यहाँ से फिर से फेलियर आए तो आपको इस लेवल पे आपका स्टॉप लॉस रखना है अप्रॉक्सीमेटली 21,950 पे। और अगर ये ब्रेक हो जाए, क्योंकि हम एक दिन में आप देख सकते हैं कैंडल 22,170 से एक दिन में हमने हम चले गए थे 21,450, तो कोई बड़ी बात नहीं है अगर हम यहाँ से दोबारा से ब्रेक डाउन करें और बहुत बड़ा फॉल आ जाए तो ब्लफ भी हो सकता है। अपने स्टॉप लॉस इंटैक्ट रखिए 21,950 के आसपास, और कोई भी ब्रेक अगर मिले 22,250 का और फेवरेबल डिसीजन आना चाहिए जीआर का, तो एक बड़ा अपसाइड यहाँ पे बन सकता है। तो आई होप ये आपको अच्छा लगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ और चीज़ों के बारे में, ग्लोबल मार्केट के बारे में देख लेते हैं सबसे पहले। तो अगर ग्लोबल मार्केट्स में आप देखेंगे तो यहाँ पे इन्वेस्टिंग डॉट कॉम में आप देख सकते हैं यूएस 30 ये जो अपना है ये अपने मार्केट के टाइम पे पॉजिटिव होता है और जैसे ही बाकी मार्केट खुलते हैं तो वापस नीचे आने लगता है। तो इस पे नज़र रखिए, अभी भी ये ब्रेकआउट नहीं कर रहा है। कल यूएस मार्केट नीचे थे, हमारा मार्केट किस खुशी में ऊपर उठ रहा है, क्योंकि बहुत सारे स्पेकुलेशन और बहुत सारे र्यूमर्स उड़ाए जा रहे हैं कि कुछ आने वाला है, बैंक में फंड इन्फ्यूजन होने वाला है, ब्ला ब्ला ब्ला। सरकार के पास कितना भी फंड इन्फ्यूजन कर दो, अगर बैंक्स रिकवर नहीं कर पाएंगे तो वो पूरा का पूरा पैसा एनपीए में जाने वाला है। तो कौन सी बड़ी बात है अगर आपने पैसा डाल भी दिया, वो अल्टीमेटली तो वो एनपीए ही बनने वाला है। तो इसमें कोई बहुत अच्छी बात नहीं है, ये तो बहुत बुरी बात है कि आप रिकवर नहीं कर पा रहे हो और आप ऐसा कुछ प्लान नहीं कर पा रहे हो जिससे आप रिकवरी स्ट्रांग कर पाओ और लोगों की मदद नहीं कर पाओगे अगर एम्प्लॉयमेंट में, तो लोग रिकवर कैसे कर, लोग पैसे कैसे चुका पाएंगे। तो वो बहुत बड़ा चैलेंज है। तो ये थोड़ा नज़र रखिए इस पर यूएस 30 पे, क्योंकि डाउ जोन्स कल भी निगेटिव था, आज हम देखते हैं कैसा है। यूएस टेक अभी भी पॉजिटिव है, सेम थीम चल रहा है। और अगर आप यहाँ पे प्रीशियस मेटल्स में जाएंगे gold और सिल्वर, तो gold दोबारा से आप देख सकते हैं 2020 पहुंच चुका है। अगर आप मेरा वीडियो देखते हैं, मैंने कहा था 1920 के स्टॉप लॉस से होल्ड करिए, आराम से जाएगा ये 2020 2040 तक। 2020 आराम से आ चुका है। सिल्वर आप देख सकते हैं हाई पे है, सिल्वर अपना नया हाई बना रहा है। तो सिल्वर gold दोनों में हमने बाइंग दी थी, अगर जिसने मिस कर दिया मिस कर दिया। यूट्यूब में नोटिफिकेशन ऑन करके रखिए, क्योंकि एक छोटी सी कामचोरी आपको बहुत नुकसान पहुंचा सकती है, क्योंकि आप अपॉर्चुनिटी मिस कर जाते हैं। तो ये चीज़ है। ओवरऑल विक्स कूल डाउन हो रहा है, gold और सिल्वर ऊपर की तरफ भाग रहे हैं, मार्केट हाई पे है। तो ये दिखाता है कि ओवरऑल अभी पैनिक नहीं है मार्केट में। लेकिन जब पैनिक नहीं होता है तभी प्रॉब्लम ये है कि कहीं से पैनिक आ जाता है, क्योंकि यूएस मार्केट जब ये बड़ा फॉल आया था कोरोना का, उस टाइम पे यूएस का विक्स ऑलमोस्ट 13 चल रहा था और 13 से एक वीक के अंदर वो 25 पहुंच गया और 2 वीक बाद वो 80 पहुंच गया।
तो 13 से 80 पहुंचने में उसे सिर्फ 10 दिन लगे। तो इसलिए थोड़ा सा सतर्कता ज़रूरी है। ओवरऑल मार्केट अगर ब्रेकआउट कर रहा है तो मेरे हिसाब से अभी यहाँ पे आप पोर्टफोलियो बनाने के लिए बहुत सारे आपको स्टॉक नहीं मिलेंगे जो आपको बहुत चीप वैल्यूएशन लगेगा, आपको हर चीज़ लगेगी 100% ऊपर है, तो ये प्रॉब्लम है थोड़ा। तो आइए चलते हम देख लेते हैं डाउ जोन्स में क्या चल रहा है। तो ओवरऑल जो लेवल हमने बात की थी 28,000 के आसपास, उसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है। 2844 था, आप देख सकते हैं, लेकिन गिर भी नहीं रहा है। जो इसके लोज हैं बहुत पैनिक नहीं है यहाँ पे, लेकिन एक बार ये 27,500 का लेवल जब ब्रेक करे तब हम मानेंगे कि एक रिवर्सल के चांसेस है। ओवरऑल लास्ट टाइम भी सेम चीज़ हुई थी जो अभी हुई थी, आप देख सकते हैं, लेकिन रिवर्सल जल्दी आ गया था। इस बार ट्रम्प भाई अपना हाथ लगा के बैठे हैं यहाँ पे <laughs> तो जब वो छोड़ेंगे तभी गिरेगा मार्केट। तो यहाँ पे थोड़ा देख के रखिए, क्योंकि ये तीन कैंडल है, ये डेली टाइम फ्रेम के तीन कैंडल हैं। तीन कैंडल में, तीन चार कैंडल में हम पहुँच गए थे 2800 पॉइंट नीचे, तो तीन कैंडल ही लगेंगे। तो थोड़ा सतर्कता ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा कैंडल नहीं है, 10-15 कैंडल में ही हमारा खेल ख़त्म हो गया था। तो जो मैंने कहा कि यहाँ पे सब बायर भरे बैठे थे और जब उन्होंने डंप करना चालू किया तो संभाल नहीं पाए, और यहाँ पे फेड ने संभालने की कोशिश भी की थी, फिर भी मार्केट गिरता गया, क्योंकि उनको गिरना है, क्योंकि एक बार पैनिक आ जाता है लोगों में तो फेड नहीं बचा सकता, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ पैसा तो पब्लिक का है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं 28,000 का लेवल, ये आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए किसी भी अपसाइड के लिए। अगर ये गिरने लगा 27,600 के नीचे तो ओवरऑल यूएस फ्यूचर रिवर्स हो जाएंगे, और फिर आपको थोड़ा सा सतर्कता बरतनी है। जो लोग प्रॉफिट बुक करते जा रहे हैं अपनी अच्छी खासी प्रॉफिटेबल पोजीशन में, जैसे जिसने SBI card का स्टॉक अगर 500 के आसपास लिया है, उसको 820 पे निकलने में मुझे नहीं लगता 20-30 रुपीज़ के लिए आपको बहुत लालच करना चाहिए। लेकिन जिसने अभी लिया है उसको थोड़ा सा अब लगेगा कि यार क्या मैंने लेट लिया है, तो उसको छोटे मोटे प्रॉफिट बुक करके अपने आप को मनाना पड़ेगा। तो ये चीज़ें हैं। ओवरऑल थोड़ा सतर्कता रखिए और मार्केट को ग्लोबल को देख के रखिए। अगर आपको लगता है हमारे यहाँ कुछ बदल रहा है, नहीं, सब कुछ ग्लोबल है। जब तक ये थमा हुआ है हम थमे हुए हैं, लेकिन ये कब तक थमा हुआ है हमें नहीं पता, हम डिसाइड नहीं करने वाले हैं। तो ये डिसाइड करेगा हमारे stockmarket का आगे का future course of action. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसमें मैंने बहुत ज़्यादा स्टॉक नहीं लिए हैं, आ, मैंने कुछ stocks के बारे में आपको उसी टर्मिनल बताया है। मैं स्टॉक से रिलेटेड मोस्ट प्रॉब्ली लाइव करूंगा तो उसमें मैं बताऊंगा। तब तक देखते रहिए मेरे चैनल के सभी videos. Thank you very much.